संसार का अंत, शतावट का चरम, रण क्षेत्र में योद्धाओं, यीशु मसीहा आ रहा है। क्या आप तैयार हैं? अंतिम समय के लिए तैयार हो जाओ हो जाओ।
A special welcome to all Angel TV viewers who are watching this program.
सभी Angel TV के दर्शकों जो इस कार्यक्रम देख रहे हैं, आप सबके लिए खास स्वागतम।
This program is called Prepare to Meet the End Times.
सभी Angel TV के दर्शकों जो इस कार्यक्रम देख रहे हैं, आप सबके लिए खास स्वागतम।
Its purpose is to make us all ready and to prepare for the end times.
इसकी उद्देश्य यह है कि हम सबको तैयार करें इन अंतिम दिनों के लिए और उसकी जानकारी दें।
In the previous message, we were talking about the topic watch.
पिछले संदेश में हम जागते रहने के विषय में हम देख रहे थे।
We see in a different angle to the word watch.
जागते रहें इस शब्द का हम दूसरी तरफ की ओर हम देख रहे थे।
Watch how God watches over His word to perform it.
जागते रहें कि ये देखने के कि परमेश्वर अपने वचन को कैसा हमारे जीवन में पूरा करते हैं।
We saw how God keeps His promise to the scriptures that He given us.
हमने ये देखा कि परमेश्वर ने अपने शास्त्र के द्वारा दिया हुआ वचनों को कैसे पूरा करते हैं।
The other aspect of watch is how God reacts to what we do.
दूसरा पहलू ये है कि वो जागते रहना कि परमेश्वर हमारे क्रिया के प्रति कैसे प्रत्युत्तर देते हैं।
Watch how God reacts to the decisions that you make.
जागते रहें कि जो निर्णय आप अपने जीवन में लेते हैं उसकी ओर।
Let's turn to the Gospel of Matthew chapter 26 and read verse 38.
आम जब मत्ती रचित सुसमाचार 26 अध्याय उसके 38 पद देखें।
And he said to them, My soul is exceedingly sorrowful, even to death. Stay here and watch with me.
तब उसने उनसे कहा, मेरे जी बहुत उदास हैं, यहाँ तक कि मेरा प्राण निकला चाहते। तुम यही ठहरो और मेरे साथ जागते रहो।
You see here, the soul of God was, was exceedingly sorrowful.
यहाँ पर हम देखते हैं कि परमेश्वर का आत्मा बहुतायत से दुखी है।
And he was asking his disciples to stay awake, to pray with him, and to watch with him.
वो अपने चेलों से कह रहे हैं कि अपने साथ जागते रहें और प्रार्थना करते रहें।
As a man born of a woman, our Lord Jesus also had a soul.
एक स्त्री के द्वारा जन्म लिया हुआ पुरुष और यीशु मसीह के अंदर में भी आत्मा है।
In this case, Jesus was about to confront the crucifixion,
इस घटना में प्रभु यीशु मसीह अब क्रूस की मृत्यु की ओर सामना करने वाले हैं
and he was asking his disciples to watch with him.
और वो अपने चेलों से कह रहे हैं कि उनके साथ जागते रहें।
When I was a young lad,
जब मैं छोटा बालक था,
during summer, I would volunteer to do uh, works to help the poor people.
गर्मियों में मैं अपने आप को गरीब लोगों के लिए मदद करने वाले कामों में शामिल होता था
I was part of a working team that would travel kilometers to go to the mountains
और मैं उस दल के साथ था जो कई किलोमीटर सफ़र करके जाते हैं ऐसे कार्य करने के लिए
to help the poor people in the rural area.
कि गांव में ऐसे गरीब लोगों से मुलाकात कर सकें।
In this particular year, I was appointed to be a cook.
और ऐसे एक नियुक्त साल में मैं वहाँ के बावर्ची के समान खाना बनाने के लिए नियुक्त किया गया
In the process of cooking, there was a little boy who would hang around me.
और ऐसे खाना बनाने के समय पर एक छोटा सा बालक मेरे साथ साथ में घूमता था।
First, I thought that he was hungry and he wanted some food.
पहला मैंने ये सोचा कि वो भूखा होगा तो इसीलिए मैंने उसके लिए कुछ खाना दिया।
As I began to ask him questions like, What's your name and how old are you?
जैसे मैं कुछ सवाल उनसे करने लगा, जैसे कि तुम्हारा नाम क्या है, कैसे हैं आप।
I also asked him, Why don't you go and play with your other friends?
मैं ये भी उनसे सवाल किया, बाकी बच्चों के साथ जाके क्यों आप नहीं खेलें।
From his little mouth, I found out that the other children did not want to play with him.
उसके छोटे मुंह से मुझे लग, पता लगा कि वो दूसरे दोस्त लोग उसे नहीं चाहते थे कि उनके साथ ही खेलें।
The other children did not want him to be around them.
बाकी बच्चे नहीं चाहते थे कि ये उनके साथ साथ में घूमें।
So he hid himself from them
उनसे उन्होंने अपने आप को छुपा लिया
to be able to cope with the rejection.
ताकि जो वो तिरस्कार किया गया है उसके साथ वो बर्ताव कर सकें।
And he wept over the rejection of his friends towards him.
उसे उसके दोस्त लोग इनकार करने की वजह से वो बहुत ही दुखी हुआ और रोने लगा।
Do you remember when you were last rejected by people?
क्या आपको याद है कब अंतिम बार आपके जीवन में लोगों के द्वारा तिरस्कार किए गए हैं
Were you rejected by your boyfriend or your girlfriend?
या अपने बॉयफ्रेंड या गर्लफ्रेंड के द्वारा तिरस्कार किए गए हो?
Were you re- rejected by your siblings?
अपने भाई बहनों के द्वारा तिरस्कार किए गए हो?
Were you rejected by your mother and father?
अपने माता-पिता के द्वारा तिरस्कार किए गए हो?
And sometimes to get over the rejection, we go away and weep and cry.
कई बार अपने तिरस्कार किए जाने की वजह से हम अकेले अलग दूर जाकर अपने आप में रोने लगते हैं।
Likewise, God removes His presence from us.
वैसा ही परमेश्वर अपनी उपस्थिति को हमसे दूर कर देते हैं।
And if we do not search Him out,
अगर हम उन्हें ढूंढेंगे नहीं,
It will cause him grief.
उन्हें वो दुख पहुंचाता है।
God wants us to chase him.
परमेश्वर चाहता है कि हम उसके पीछे पीछे लगे रहें,
God wants us to recognize that our relationship with God is important to Him.
कि परमेश्वर चाहता कि हम एहसास करें हमारा रिश्ता परमेश्वर के साथ ही बेहतर है।
We are all aware of the pain of being intimate with someone and then having that same person draw away from us.
हम सब किसी व्यक्ति के साथ बहुत ही घनिष्ठ रिश्ता में रहने के बाद अगर वो हमें इनकार कर दें, वो दर्द क्या होता हम जानते हैं।
It is even more painful after we have shared deep hidden secrets with that person who rejected us.
ये बहुत ही दर्दनाक तब होता है कि जब उनके साथ हमने हमारे जीवन की बहुत ही गुप्त बातों को उनके साथ हमने बांटा है।
If we are made in God's image,
अगर हम परमेश्वर के स्वरूप में बनाए गए हो,
why would not God feel the same pain of rejection when we hide ourselves from Him?
क्यों ना परमेश्वर भी वो तिरस्कार किए जाने वाले दर्द को महसूस कर सकता है जब हम उसे तिरस्कार कर देते हैं।
He has shared deeper things with us.
उन्होंने हमारे साथ गहरी बातों को, गुप्त बातों को बांटा है।
So if we don't no longer have the presence of God around,
अगर हमारे चारों तरफ परमेश्वर की उपस्थिति ना हो,
we must ask ourselves why.
हमें अपने आप से सवाल करना है, क्यों?
Or do you even care that you want the presence of God?
क्या आप इसके बारे में कम से कम चिंता करते हैं परमेश्वर की उपस्थिति पाने के लिए?
God wants us to respond correctly to getting His presence back in our lives.
परमेश्वर चाहता है कि हम सही तरीके से बर्ताव कर सकें, कार्य कर सकें कि परमेश्वर की उपस्थिति को हमारे जीवन में वापस लाने के लिए।
To do this, we need to do a few things.
ऐसा करने के लिए हमें कुछ चीज़ों की ज़रूरत है।
First of all, we need to repent and ask God for forgiveness,
सबसे पहले हमें मन फिरना है और परमेश्वर से क्षमा मांगना है
for letting go of His presence in our life.
कि हम परमेश्वर का अनुमति देते हैं कि उनकी उपस्थिति हमारे साथ साथ चलने पाए।
We need to correct our relationship.
हमारे रिश्ता परमेश्वर के साथ में जो है उसे सुधारना ज़रूरी है।
If there is something missing in our communication with God, then we must ask why.
अगर हम परमेश्वर के बीच में वार्तालाप करने वाली बातों में कुछ गलतफहमी हो गया है तो हमें जानना ज़रूरी है कि क्यों हुआ।
Second, we need to exercise the prayer of faith.
दूसरा, विश्वास की प्रार्थना की अभ्यास करना है।
Faith discerns and visualizes what God intends to do
विश्वास उन चीज़ों को परखता है और उसे दर्शन में ले आता है जो परमेश्वर हमारे लिए जो करने वाले हैं।
And then prayer is made in harmony with that discernment.
आ, उस परखे जाने के द्वारा उसके साथ सही मिलन में हमारी प्रार्थना की जाती है।
Faith is not twisting God's arm to do what we think is best.
विश्वास परमेश्वर के हाथ मरोड़ने वाली बात नहीं है कि ये कहने पाए जो हम चाहते हैं कि परमेश्वर से कर सकें।
Through discernment, you will know the reasons why this has happened.
परखे जाने के द्वारा हम जान लेते अपने हृदय में कि ये बातें हमारे जीवन में क्यों हुआ है।
Thirdly, we need to respond by looking at the weaknesses of our lives.
तीसरा, हम अपने कमियों को ध्यान रखते हुए परमेश्वर के लिए प्रत्युत्तर दें।
Many times we say to ourselves, I'm only human.
कई बार हम अपने आप से कहते हैं, मैं तो सिर्फ इंसान हूं।
And that is an excuse to just to forego in chasing our relationship with God.
ये तो सिर्फ एक बहाना है कि हम अपने आप को परमेश्वर के कार्य की ओर पीछे लगने से रोकने पाएं।
God wants us to look at our weaknesses and put new meanings to it so that we can restore our relationship with God.
परमेश्वर चाहते हैं हमारे कमजोरियों के ऊपर हम ध्यान लगाएं और उसमें जो है नए मतलबों को जोड़ सकें, जिससे कि परमेश्वर की योजना हमारे जीवन में पूरा होते हुए देखें।
God is constantly reminding us to whom we belong.
परमेश्वर लगातार हमें याद दिलाते रहते हैं कि हम किसके हैं।
Let's turn to the book of 1 Corinthians chapter 6 verse 20.
आए हम जो है पहला कुरिन्थियों उसके छठा अध्याय बीसवें पद की ओर खोलें।
For you were bought at a price. Therefore glorify God in your body and in your spirit, which are God's.
क्योंकि दाम देखकर मोल लिए गए हो, इसलिए अपनी ध्येय के द्वारा परमेश्वर की महिमा करो।
When we decided to accept God in our lives,
जब हम निर्णय लेते हैं कि परमेश्वर को हमारे जीवन में स्वीकार कर सकें,
it is an eternal covenant.
और ये अनंत एक वाचा है।
And some of you watching this program right now,
कुछ लोग जो इस कार्यक्रम को इस वक्त अभी जो देख रहे हैं,
when you were young, you made a covenant with God.
जब आप जवान थे तो आप परमेश्वर के साथ एक वाचा बांधे हैं।
When you grow old and you became a young adult,
जब आप बड़े होकर युवा वयस्क हो जाते हैं,
you let go of that relationship with God, looking for something else.
आप जो परमेश्वर के साथ के रिश्ता है उसे छोड़कर कुछ और ढूंढने लग जाते हैं।
God is watching you how you react.
परमेश्वर आप पर ध्यान देता है कि आप कैसे प्रत्युत्तर देते हैं।
You see, covenants are everlasting covenants.
देखिए, वायदा जो है वो अनंत के लिए रहता है।
Nobody forced you to make a promise to God that you will follow Him all the rest of your life.
किसी ने आपको जबरदस्ती नहीं किया है कि आप परमेश्वर के साथ साथ चलेंगे करके वाचा बांधें।
What has happened is that the world has clouded your mind.
ये क्या हुआ है कि आपके मार्गों में हर एक बात ने एक बादल के समान आपके मस्तिष्क में घेर लिया है।
The world has given you choices which you can choose
संसार ने आपके लिए विकल्पों को दिया है ताकि आप चुन सकें
to enjoy life without God.
कि परमेश्वर के बिना अपने जीवन का आनंद उठा सकें।
But all those choices are short-lived.
मगर ये सारे चुनाव हम अपने जीवन में थोड़े समय के लिए जीते हैं।
And there is a consequence for every choice that we decide to do.
हमारे जीवन में लेने वाले हर एक निर्णय का उसका परिणाम ज़रूर रहता है।
You may not want to hear the consequences.
हो सकता है आप उसके परिणामों को सुनना नहीं चाहते हो।
You may even say, I don't care.
आप ये भी कह सकते हैं, मैं उसका चिंता नहीं करता हूँ।
I'll tell you right now, there are consequences to our actions.
मैं अभी इसी वक्त बताना चाहता हूँ, हमारे सारे क्रियाओं का परिणाम है।
When we don't do right in God's eyes,
जब हम परमेश्वर के नज़रों में सही चीज़ नहीं करते हैं,
the enemy will come to steal,
तब शत्रु आता है चोरी करने,
destroy all the promises that you were given by God.
जो परमेश्वर के दिया हुआ हर एक वायदे को नाश करने के लिए।
Remember, the devil lies.
याद रखिए, शैतान झूठ बोलता है,
He never keeps his promise.
वो कभी अपने वायदे को निभाता नहीं है।
God keeps his promise always.
परमेश्वर हर वक्त अपने वायदा को पूरा करते हैं।
The next correction that we should consider is this.
दूसरा सुधार जो हमारे जीवन में ध्यान देने वाली बात यह है,
Make our weaknesses motivations to develop inner qualities.
हमारे जीवन की कमजोरियों को हमारे जीवन की अंदरूनी बातों के मजबूत करने वाली एक प्रेरणा के समान बदल लें।
In Psalm 139, verse 14,
भजन एक सौ उनचालीस का चौदह पद,
I will praise you, for I am fearfully and wonderfully made. Marvelous are your works, and that my soul knows very well.
मैं तेरा धन्यवाद करूंगा इसलिए कि मैं भयानक और अद्भुत रीति से रचा गया हूँ। तेरे काम तो आश्चर्य के हैं और मैं इसे भली भांति जानता हूँ।
Even though we have many weaknesses,
जबकि हमारे जीवन में बहुत से कमजोरियां हैं,
God is saying to you today,
आज परमेश्वर आपसे कहते हैं,
I have wonderfully made you.
मैंने तुम्हें अद्भुत रीति से बनाया है।
So we cannot bring our weaknesses as an excuse to follow the world.
और इसीलिए हम अपने जीवन की कमजोरियों को एक बहाने के रूप में इस्तेमाल नहीं कर सकते कि संसार का अनुसरण करने के लिए।
God wants you also to respond by becoming a better servant for God.
परमेश्वर चाहता है कि हम परमेश्वर के लिए एक बेहतर सेवक के समान बनने पाएं।
True happiness only comes by serving Him and others.
सच्ची खुशियां तभी आता है जब हम परमेश्वर की और दूसरों की सेवा करते हैं।
Let's turn to the Gospel of Mark chapter 10 And read verse 44.
आए जो है मरकुस रचित सुसमाचार दस अध्याय चौवालीस पद की ओर देखें।
And it says, Whoever of you desires to be first shall be slave to all.
और जो कोई तुम्हें प्रधान होना चाहे वो सबका दास बने।
This is what the world encourages you to be first all the time.
संसार इसी बातों का आपको प्रेरणा देता है कि हर बातों में आप ही पहला होने पाए।
But what God is saying to you today is put Him first all the time,
मगर परमेश्वर जो आपसे ये कहते हैं कि आप परमेश्वर को प्रथम स्थान दें
and all will be added unto you.
और बाकी सब बातें आपके लिए दिए जाएँगे।
Detect if there is any ungratefulness in your heart towards God.
आप जरा अपने हृदय को जांच के देख लें कि उसके अंदर कोई भी परमेश्वर के विरोध की बेवफाई ना हो।
Dedicate yourselves once again in serving the Lord.
परमेश्वर की सेवा करने के लिए एक और बार अपने आप को समर्पण कर दें।
My dear brothers and sisters, we have come to the end of this message.
मेरे प्रिय भाइयों बहनों, हम इस संदेश के अंत में आ पहुंचे हैं।
Before I end today, I want to have a short prayer with you.
आज समाप्त करने से पहले आपके साथ एक छोटी सी प्रार्थना करना चाहता हूं।
Father, in the name of Jesus, I bring before you all those who have been watching this program.
पिता प्रभु यीशु मसीह के नाम में वे हर एक दर्शक को जिस कार्यक्रम देख रहे हैं आपकी उपस्थिति में ले आते हैं।
Many of them want to serve you with a sincere heart.
बहुत सारे लोग अपने सच्चे दिल से आपकी सेवा करना चाहते हैं।
And many of them are caught in this web of the world and cannot get out.
बहुत सारे लोग संसार के इस जाल में फंसे हुए हैं जिसमें से बाहर नहीं निकल पा रहे हैं।
And I pray today that you will give them the grace
मैं प्रार्थना करता हूं कि आज आप उन्हें वो अनुग्रह दें
and the power to do something about their life today.
और सामर्थ दें ताकि अपने जीवन के लिए वो कुछ कार्य कर सकें।
Put a new meaning into their life.
उनके जीवन के लिए एक नए मतलब को जोड़ दें।
Help them to understand
मदद करें कि वो समझने पाएं
what you want from each and every one of them.
हम हर एक से आप क्या चाहते हैं।
Right now, I put a protection over their lives.
उनके जीवनों में आपकी सुरक्षा को लगाता हूं इसी वक्त।
Have mercy on them, Lord.
उन पर दया करिए प्रभु।
In Jesus' name I pray.
यीशु के नाम में प्रार्थना मांगता हूं, आमीन।
Amen.